सबी को प्रणाम, मैं आपके सामने उपसीतो कर एक कविता प्रस्तुत करना चाहती हूँ, जिसमें कोई गल्ती होती होती हमा करी प्रत्विराज के भूलों वाले पन्नों को वापीस मत खोलो, शुल बिछे अगन में हरकीज अंधे ओकर मत गलो अग भूल चटा दो अन गिद्वों को जो घर में गुसकर गात करो, जिस काट लो अन कुत्तों की जो काश्मीर की बात करे शांती हो तो छोड़ो दिल्ली, शस्तों को संधान करो, सेना का आदेश थमा रंचन्दी का अवान करो लग नापो किरा दे हाथ उटे तो हाथ काट दो और मा क्रभूली पर घात बने उन बक्रों को ऐसा जटका दो कि उनके जिंदा शिश काट कर लाल किले पर लटका दो एक बास सभी जाएकार वो लेंगे भारोत मत की एक गंबी टिपणे आप सभी के बीच पहुचाती हूँ कि जब दो सेनिकों के मस्तक काट लिए गए तो हैमराज सेय का मस्तक वापस हिंदुस्तान लोटकर नहीं आया तो उसकी मा ने पांच दिन तक अंशन किया अपने बैटे के मस्तक को पाने के लिए अन में जल छोड़ दिया अखिरकार एक पत्रकार ने उस मा से पूछ लिया कि माँ जब आपने बैटे के प्राण देशर्श प ख़ун करदिये तो क्या ज़रूत है आप को पांच दिन तक अंशन करने कीई उस माँ ने कहां उस मा ने कहा कि जिस दिन, जिस दिन मैंने मेरे बैटे को सेना में भर्ती कराया था, उसे दिन उसके प्राण मैंने देश में ने अच्छावर कर दिये थी, लेकिन अखिर मैं तो उसकी मा हूँ, नो मा है तक इसी घर्व में उसका पालन कोशन हुआ है, क्या उसके पार्थिर दर्शन करने का अधिकार भी इस माने खो दिया है। बताना चाहती थी कि देश के दुश्मन जब सामने कहड़े हो तो देशभगत के चेहरे की भाव भंगी मा कैसी होनी चाहिए। दो पंक्तिय पुना पर तीज सुलियेगा, जो आख उटी ने भारत पर कसम राम की आख पोर दो, ले नपको की रादे हाथ उटे, तो हाथ तोड़ दो, और मात्र भूमी पर घाद बने उन बक्रों को इसा जटका दो, कि उटे जिन्दा शिश काट कर लाल किले पर लटका दो अरे गांडी उठालो और जून, फिसे समर मा भारत कर दो, लाहर, कराची और रावल पिंडी, सब भारत कर दो, कि मात्र भूमी की खाती मत्यूद, सब है अवसाद नहीं, देश के खाती लहुवाना वीरो का अपराद नहीं, जोर उठा तो ख्षानित में पर सबने चकना ज मजबूर हुए, सिहासन की ना मर्दी से हम बरने को मजबूर हुए, घाटी में कोहराम मचाया दुष्टो की बरबरता है, बाजुबंद ये वीरो की दिल्ली की कायरता है, अगर आजादी हमको दी होती, तो कसमराम की दुनिया में फिर पाकिस्तान नहीं होता, कसमराम की द